आज हम आए हुए हैं ब्लॉक बैल डिस्ट्रिक्ट भिवानी के गांव बिदनोई में। ये हमारे साथी किसान हैं
अशोक सनोफ श्री सतवीर सिंह पायल बिदनोई।
अशोक सन ऑफ सतवीर जी। इन्होंने एक तकनीक विकसित की है अपने आप ही। एक बार नीचे कीजिए कैमरा जी, देखिए ये इन्होंने तरबूज के बेड में कपास लगाई हुई है।
कपास के पौधे वो देखो
ये कपास, और एक बार उस साइड और करो, पूरा दिखाओ। ये दस बेड से बेड का जो डिस्टेंस है वो है दस फुट का, दस फुट का है।
डिस्टेंस,
और जो ये प्लांट टू प्लांट यहाँ पर जो डिस्टेंस है ये डेढ़ फुट का जी, डेढ़ फुट का।
हाँ डेढ़।
तो अशोक जी एक बार कैमरा लेके आइए अशोक जी पास। अशोक जी, आपने पिछली बार भी यही किया था,
हाँ ये क्या था भाई साहब, बिल्कुल।
तो आपने कितनी पैदावार ली थी?
ढाई एकड़ में पैंतीस कुंटल निकली थी जी।
ढाई एकड़ में पैंतीस क्विंटल, प्रति एकड़ का हिसाब हो गया चौदह क्विंटल प्रति एकड़।
वाह। हाँ चौदह कुंटल।
और आप ये बता रहे थे कि आपने ये पूरा जैविक किया है,
हाँ जैविक।
तो मेरे जो किसान भाई सुन रहे हैं वो एक बार सुनिए, इनका जो पूरा फार्म है एक बार उस साइड भी लेके जाइए। यहाँ पर इन्होंने पेठा लगाया हुआ है, तरबूज है, और इस साइड एक बार इस साइड और कीजिए एक बार, ये टमाटर हैं,
ये टमाटर ये बाग लगे हुआ है शाही बाग का, अमरूद का।
और वो वहां पर बाग लगा हुआ है अमरूद का,
इस साइड में भी बाग दिखा दे, वो झाड़ियाँ का भी आजा
अमरूद का और झाड़ियों का।
बाग लगा हुआ है जो पूर्ण रूप से जैविक तरीके से।
एक बार इस साइड लेके आए। तो जो किसान भाई सब्जी लगाते हैं, बेड के ऊपर सब्जी लगाते हैं और ड्रिप से लगाते हैं, वो साथ के साथ दूसरी फसल ले सकते हैं, जैसे इन किसान भाई ने ले रखी है कपास की, तो उससे आपकी एक ही एकड़ में एक ही समय में Double income हो जाएगी। और मेरी और जो साथी किसान भाई हैं, जो आसपास के किसान हैं या कोई भी कस्टमर है जो जैविक सब्जी लेना चाहता है, तो बिदनोई में आपका अशोक, हाँ अशोक नाम है, उनके पास आ जाइए। एक बार नंबर और बताएंगे आप?
अट्ठासी एक सौ साठ पचपन दो सौ अट्ठावन।
अट्ठासी एक सौ साठ पचपन दो सौ अठावन। वैसे भी कोई जानकारी चाहिए किसी किसान भाई को कि कैसे आप बाड़ी बोएं तरबूज के साथ साथ, तो इनकी बाड़ी कितने दिन की होगी जी?
ये होगी लगभग एक महीना की।
एक महीने की। तो अच्छा, मार्च में डाल दी थी।
हाँ मार्च में डाल दी थी। हाँ
और ये तरबूज कब निकल जाएगा?
तरबूज निकल जाएगा अभी एक या एक चालीस दिन में मान के चलो, चालीस दिन में कंप्लीट हो जाएगा फील्ड से।
अच्छा अच्छा, चालीस दिन में ये तरबूज निकल जाएगा, इतने ये और ऊपर हो जाएगी।
हाँ
और फिर आपकी इसके बीच में क्या बोने की प्लानिंग है जी?
मूंग की प्लानिंग है जी अब की बार।
हाँ ये
देखिए ये किसान भाई कितने एडवांस हैं, तीसरी फसल एक ही समय में ले रहे हैं, कपास, तरबूज और मूंग।
तीसरी फसल और उनके बीच की दूरी जो है इनके बीच में मूंग
हाँ, इन ये जो बीच में दस फुट की है इसमें ये अब मूंग लगाएंगे तरबूज निकालने के बाद। तीन फसल ली और अपनी जमीन की उर्वरकता शक्ति भी बनाए हुए हैं।
तो मेरे साथी किसान भाई, आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दी। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, जैविकता को अपनाएं जिससे कि हमारी जमीनें जहर मुक्त हो सकें और जो अपने देशवासी हैं वो जहर मुक्त खाना खा सकें और किसान की आय बढ़ सके। सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
राम राम भाई।